loki के सीजन टू की शुरुआत हो चुकी है और वैसे तो मुझे एक्सप्लेनेशन वीडियोस बनाने में उतना मजा नहीं आता, लेकिन आपको ये मानना होगा कि loki का जो सीजन टू का पहला एपिसोड है वो एक्सप्लेनेशन डिजर्व करता है और जरूरत भी है, क्योंकि यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट्स है वो बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो चुके हैं। क्या सच है, क्या झूठ है, क्या भूतकाल है और क्या भविष्य है, आज की इस वीडियो में हम यही सब कुछ डिस्कस करेंगे और फ्रेम बाय फ्रेम जो डिटेल्ड Breakdown है वो इसके बाद आएगा। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बिना किसी देरी के हीरोगिरी शुरू करते हैं। सीजन टू की शुरुआत वहीं से होती है जहां सीजन वन खत्म हुआ था। सिल्वी ही हू रिमेन्स को मार देती है, सेक्रेड टाइमलाइंस की इन्फिनाइट ब्रांचेस बन चुकी हैं। loki को टाइम डोर की हेल्प से सिल्वी ने वापस टीवीए में फेंक दिया था, जहां सब कुछ बदल चुका है। मोबियस loki को पहचान नहीं पा रहा और कैंग की मूर्ति टीवीए में है। तो अब तक हम थ्योरीज बना रहे थे कि loki जो है वो एक अल्टरनेट टाइमलाइन में जा चुका है जहां पर कैंग रूलर है टीवीए का, वो भी कई सारे सालों से, और ऐसी कई सारी टाइमलाइंस है। लेकिन ये एपिसोड हमें कुछ ही देर में बता देता है कि अपना दो रुपए का दिमाग कम लगाया करो, क्योंकि loki दूसरी टाइमलाइन में नहीं बल्कि पास्ट में आ चुका है। एग्जैक्टली कितना पीछे ये तो नहीं पता, पर मे बी तीन सौ चार सौ साल पीछे, जब कैंग यहाँ का रूलर हुआ करता था और उसके बाद में सब कुछ चेंज कर दिया गया, टीवीए में सारे स्टैचूज हटा दिए गए और टाइम कीपर्स इसके नए रूलर बन गए, और ये काम मे बी ही हू रिमेन्स नहीं किया होगा। फक, कहाँ पे था मैं? अब होता ये कि loki बार बार टाइम में आगे पीछे जा रहा है उसी लोकेशन पर, कभी वो टीवीए के पास्ट में है तो कभी फ्यूचर में है, और इसी दौरान उसे पता चलता है कि रेवना और कैंग का लफड़ा चल रहा था, दे वर एक्चुअली फक।
अश्लील है ये लोंडा।
और जब loki फ्यूचर में जाता है तो उसे पता चलता है कि पूरा टीवीए केओस में है और सिल्वी वहां उसे ढूंढती हुई आती है। इसका एक्सप्लेनेशन हमें आने वाले वीडियोस में जरूर मिलेगा कि सिल्वी उसे यहाँ पर क्यों ढूंढ रही है, या फिर हो सकता है कि सिल्वी को यही नहीं पता कि ये पास्ट वाला loki है। लेकिन एक चीज तो कंफर्म है कि ये सीजन बहुत ज्यादा सिमिलर होने वाला है डार्क से, जहां कैरेक्टर्स एक दूसरे के पास्ट और फ्यूचर सेल्फ से मिलते रहेंगे और चीजों को सॉल्व करेंगे। अब क्योंकि रेवोना रेंसलेर टीवीए से भाग चुकी है तो वहां का इंचार्ज कोई और बन चुका है, जज गैम्बल और जनरल डॉक्स। डॉक्स को आपने गेम ऑफ थ्रोन्स में देखा होगा, स्टार्क के बच्चों की मौसी थी ये। But that is not the point. Point ये है कि जनरल डॉक्स बी फिफ्टीन और मोबियस के सबके अगेंस्ट है। उसे टाइमलाइंस को प्रून करना है, जबकि उसे ये पता है कि ये सब लोग सीक्रेट टाइमलाइन में एक लाइफ जीते थे, इनकी मेमोरी वाइप करके इन्हें यहाँ लाया गया है, लेकिन वो फिर भी प्रोटोकॉल्स के अकॉर्डिंग चलना चाहती है। तो अब तक समझ में आ चुका है कि टीवीए में चेंजेस हुए हैं, टाइमलाइंस हाथ से निकल रही हैं, उन्हें प्रून नहीं कर सकते क्योंकि इनोसेंट लोग वहां रहते हैं। सिल्वी को हंट करने के लिए डॉक्स रेडी है और loki पास्ट और फ्यूचर से अपना डबल पेनिट्रेशन करवा रहा है। टाइम स्लिपिंग को ठीक करने के लिए मोबियस और loki जाते हैं ओबी के पास। ओबी यहाँ हजारों सालों से काम कर रहा है और वो चार सौ साल पहले मोबियस से मिला था और मोबियस को ये याद नहीं है, पॉइंट टू बी नोटेड। और ओबी ने टीवीए की गाइड बुक भी लिखी है, यानी कि उसे टीवीए के बारे में बहुत ज्यादा ही कुछ पता है, जो कि आगे चलकर जरूर काम आएगा। ओबी जब मोबियस से मिलता है तब वो उसे बताता है कि हम पहले भी मिले हैं, लेकिन मोबियस को इनमें से कुछ भी याद नहीं, क्योंकि ही हू रिमेन्स ने इन लोगों की मेमोरी को वाइप किया है, वो भी बार बार। और ये जो बात है ये सीरीज में मेंशन्ड भी है। loki खुद कहता है मोबियस से कि तुम लोगों की मेमोरी को वाइप किया है, वो भी कई सारी बार। लेकिन ओबी की मेमोरीज को वाइप नहीं किया गया। इसका एग्जैक्ट रीजन क्या है ये तो पता नहीं, लेकिन ओबी है जो टीवीए में टाइम का ट्रैक रखता है और 400 सालों से उससे कोई मिला भी नहीं है, वो अकेला है। जो भी रिपेयरिंग करनी होती है उसको वो डिवाइस वहीं पर मिल जाता है और वो रिपेयर करके वापस भेज देता है। और क्योंकि पास्ट वाला loki जब ओबी से मिलता है तब ओबी को ओबी निकनेम नहीं मिला था। इससे कंफर्म होता है कि loki बार बार एटलीस्ट 400 साल पीछे जा रहा था। जब loki और मोबियस की बात चल रही होती है ओबी से, तब ओबी फिगर आउट कर लेता है कि टाइम स्लिपिंग को फिक्स करने के लिए एक टेम्पोरल ऑरा एक्सट्रैक्टर की जरूरत पड़ेगी ताकि loki को टाइमलाइन से पुल किया जा सके जब वो प्रून हो रहा हो, और ये डेंजरस है। इसके लिए मोबियस को खुद को टेम्पोरल रेडिएशन से एक्सपोज करना होगा और मरने से पहले टास्क पूरा करना होगा। लेकिन साथ ही में ओबी को पता चलता है कि टीवीए में पावर सर्ज हो रहा है, बार बार लाइट जा रही है और उसका रीजन है मल्टीपल ब्रांचेस। टीवीए के पास में ना एक बड़ी सी सिलाई मशीन है जिसे लूम कहते हैं, जो रॉ टाइमलाइन को रिफाइन करके फिजिकल टाइमलाइन में कन्वर्ट करता है। इसका मतलब है चूत साइंस की। तो वो जो लूम है वो मल्टीपल टाइमलाइंस की वजह से ओवरलोड हो चुका है। अब आता है असली टास्क। लूम टीवीए को डिस्ट्रॉय कर देगा अनस्टेबल होने की वजह से अगर टीवीए के ब्लास्ट डोर्स को बंद नहीं किया गया तो। और अगर ब्लास्ट डोर्स को बंद कर देंगे तो उसके बाद loki को कभी टाइमलाइन से पुल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि लूम खुद ही डिस्ट्रॉय हो जाएगा और उनके पास में टाइमलाइन का कंट्रोल ही नहीं रहेगा, यानी loki पहुंच जाएगा किसी ब्लैक होल में हमेशा के लिए। तो इसीलिए वो एक्सट्रैक्टर लेकर लूम के पास पहुंच जाते हैं और तभी loki फिर से टाइम स्लिप कर जाता है और फ्यूचर में पहुंच जाता है। लेकिन उसके पास में एक टाइमर है, जब वो ग्रीन होगा तब loki को खुद को प्रून करना होगा, क्योंकि एग्जैक्टली उसी टाइम पर मोबियस loki को टाइमलाइन से पुल करेगा। ओबी ब्लास्ट डोर्स को बंद कर रहा है, लेकिन फ्यूचर में loki को टाइम स्टिक ही नहीं मिली जिससे वो खुद को प्रून कर सके। वो एलिवेटर के बाहर खड़ा होता है जहां पर फोन कॉल आ रहा होता है और एलिवेटर में से निकलती है सिल्वी, लेकिन तभी कोई loki को प्रून कर देता है। अब वो कौन है इसके ऊपर थ्योरीज बनाएंगे, लेकिन फिलहाल के लिए loki जो है वो टाइम स्लिपिंग से बच चुका है। अब दो प्रॉब्लम तो सॉल्व हो चुकी है, loki टाइम स्लिपिंग से बाहर आ चुका है और टीवीए के ब्लास्ट डोर्स बंद होने की वजह से लूम अब टीवीए को डिस्ट्रॉय नहीं कर पाएगा, हालांकि खुद डिस्ट्रॉय हो जाएगा। लेकिन जनरल डॉक्स पूरी आर्मी रेडी कर चुकी है सिल्वी को पकड़ने के लिए, क्योंकि सारे जवाब उसी के पास है। पर एजेंट बी फिफ्टीन का मानना है कि general Dox is cooking something, let her cook, क्योंकि इतनी बड़ी आर्मी की जरूरत नहीं है, यहाँ पर कुछ और ही चल रहा है। इसलिए अब loki और मोबियस निकल चुके हैं सिल्वी को ढूंढने। इसके बाद एक पोस्ट क्रेडिट सीन दिखाया जाता है जहां एक अल्टरनेट टाइमलाइन में सिल्वी 1982 में पहुंच चुकी है। उस जगह का नाम है ब्रॉक्सटन। हम्म, बहुत तेज हो रहा है मार्वल, क्योंकि ब्रॉक्सटन कॉमिक में वही जगह है जहां पर नया एसगार्ड सिचुएटेड है। खैर सिल्वी मैकडोनल्ड्स पहुंच चुकी है और मोस्ट प्रोबेबली वहीं पर वो एम्प्लॉय बन जाएगी, क्योंकि हमने ट्रेलर में देखा है उसे मैकडोनल्ड्स की यूनिफॉर्म में। तो ये एपिसोड यहाँ पर खत्म होता है, लेकिन मन में बहुत सारे सवाल हैं। सबसे पहला, लूम खुद को डिस्ट्रॉय करने वाला है क्योंकि वो ओवरलोड हो चुका है। अगर वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा तो फिजिकल टाइमलाइन को रॉ टाइमलाइन नहीं, रॉ टाइमलाइन को फिजिकल टाइमलाइन में कन्वर्ट कैसे किया जाएगा और नहीं किया जाएगा तो क्या होगा? डॉग्स ने इतनी बड़ी आर्मी प्रिपेयर क्यों करी है? loki को किसने प्रून किया और वो फोन कॉल किसका आ रहा था? और क्या टीवीए के सभी एम्प्लॉयज वापस सेक्रेड टाइमलाइन में अपनी लाइफ को जी पाएंगे? क्या उन्हें ये सच भी पता चलेगा? देखते हैं आने वाले एपिसोड्स में। वैसे आपके क्या सवाल है इस एपिसोड से रिलेटेड, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। आपको ये एपिसोड कैसा लगा वो भी बताना। आपने आज खाने में क्या खाया वो भी बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कर देना। मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में।
So tell me you got it right now. But you got it right now. Tell me and you got it right now, now, now. How, how?